हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। अगर आप NET, J R F, P G T, G I C या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं सोशियोलॉजी से, तो इस चैनल के साथ आप जुड़कर यहाँ से अपने स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के आपको फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में जो यूपी पीजीटी का एग्ज़ाम हुआ था 2013 में, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। इस वीडियो में टोटल 50 क्वेश्चंस होंगे एंड सेकंड पार्ट जो आएगा उसमें बाकी के क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस समिति ने पंचायती राज के तीन स्तरीय व्यवस्था की सलाह दी है? ठीक है, पंचायती राज्य के तीन स्तरीय व्यवस्था की सलाह किस समिति ने दी? ऑप्शंस में है बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता समिति, संगम समिति या फिर संसदीय समिति। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर बलवंत राय मेहता हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीड के लिए सामान्यीकृत अन्य तथा महत्वपूर्ण अन्य किसके सृजन करता है? आई यानी कि मैं के, मी यानी मुझे के, ईगो यानी कि अहम के या फिर सुपर ईगो के। तो सामान्यीकृत अन्य तथा महत्वपूर्ण अन्य ये फिर किसके सृजन करता है? मी के। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा सेकंड का। नेक्स्ट है, भारत के संविधान की किस धारा में व्यक्त किया गया है कि 14 वर्ष से नीचे की आयु का कोई भी बालक किसी फैक्ट्री या खान में आ, काम कारखाना होगा, यहाँ पर कारखाने में काम नहीं करेगा, ना ही किसी खतरनाक रोजगार में नियुक्त होगा। अब धारा देखिए, धारा 24 है, धारा 25 है, धारा 330 है और धारा 335 है। तो यहाँ पर थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा? धारा 24 हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जो अंतिम उद्देश्य है वो क्या है? क्या पूछा गया है? कौन सा कार्यक्रम या प्रोग्राम योजना है सामुदायिक विकास, तो इसका अंतिम उद्देश्य पूछा गया है। ऑप्शंस में दिए गए हैं नवीन ग्रामीण संस्कृति का सृजन करना, कृषि उत्पादन को बढ़ावा, ठीक है, बढ़ाना कृषि उत्पादन को, राष्ट्रीय आय को बढ़ाना या फिर रहन सहन की दशा को ऊंचा करना, ऊंचा उठाना। तो यहाँ पर फोर्थ का क्या है, जो नए ग्रामीण संस्कृति है उसका सृजन करना है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक समिति की विशेषता नहीं है? समिति की विशेषता नहीं है वो बताना है। ऑप्शंस में है, इसका एक उद्देश्य होता है, औपचारिक नियम होते हैं, सहयोग पाया जाता है और स्थायी प्रकृति होती है। तो यहाँ पर क्या होगा, स्थायी प्रकृति, स्थायी तो नहीं होते, जब तक उद्देश्य को प्राप्त न कर लिया जाए तब तक ही रहते हैं, ठीक है, बाकी तो उद्देश्य हो गया, औपचारिक नियम होते हैं, सहयोग होता है, देखने को मिलता है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा।
नेक्स्ट है, ग्रामीण समुदाय का तत्व निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? ठीक है, रूरल कम्युनिटी के बारे में बात हो रही है, तो इनमें से कौन सा तत्व नहीं है? हम की भावना, सांस्कृतिक विविधता, क्षेत्र या फिर आत्मनिर्भरता। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? सांस्कृतिक विविधता, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्ध प्राथमिक समूह की जो अवधारणा है वो किसने दी? Tönnies, Cooley, Davis and Bierstedt. तो यहाँ पर अर्ध प्राथमिक समूह की अवधारणा कूले का हो, कूले की हो जाएगी, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्राथमिक समूह और अर्ध प्राथमिक समूह का जो कॉन्सेप्ट था वो किसने दिया हुआ है? कूले ने, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, मैक्स वेबर के अनुसार नौकरशाही की अभिलाक्षणिक विशेषता क्या है? ऑप्शन देखिए, यह नेता के संकल्प का प्रतिनिधित्व करती है, यह तार्किक विधि सत्ता पर आधारित है, यह वंशानुगत परिस्थिति पर आधारित है, यह नैतिक सत्ता पर आधारित है। तो वेबर के अनुसार नौकरशाही की विशेषताओं की बात करनी है, बतानी है कौन सी है। तो यहाँ पर यह तार्किक विधि सत्ता पर आधारित है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, समाज में संघर्ष के सकारात्मक प्रकारों पर निम्नलिखित में से किसने बल दिया है? सकारात्मक प्रकारों पर George Simmel, Karl Marx, Weber, Noam Chomsky. ठीक है, तो संघर्ष के सकारात्मक प्रकारों के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? नाइन्थ क्वेश्चन का जॉर्ज सिमेल, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, संदर्भ समूह व्यवहार के मुख्य आधार का निर्माण किससे होता है? ईर्ष्या से, तुलना से, तुलनात्मक अभावबोध से या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो तुलनात्मक अभावबोध से होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा? टेंथ का राइट आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, संघर्षरत दंपति को न्यायिक पृथकता की अवधि अधिकतम कितनी अवधि के लिए दी जाती है? सात वर्ष, तीन वर्ष, दो वर्ष या फिर पाँच वर्ष। तो यहाँ पर दो वर्ष होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष कौन था जिसने अन्य पिछड़े वर्गों के लिए 27% आरक्षण का प्रस्ताव रखा था? अब पिछड़े वर्ग आयोग के अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है जिन्होंने पिछड़े वर्गों के लिए 27% रिजर्वेशन की बात की, प्रस्ताव रखा। ऑप्शंस में है Kaka Kalelkar, B R Ambedkar, B P Mandal, Jagjivan Ram. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ट्वेल्थ का B P Mandal, option C यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक विभेदीकरण का उदाहरण है, ना कि सामाजिक स्तरीकरण का? सामाजिक विभेदीकरण का उदाहरण है, ना कि सामाजिक स्तरीकरण का। वर्ग, लिंग, भूस्वामित्व या फिर शक्ति। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जेंडर होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। जेंडर किसमें आएगा? सामाजिक विभेदीकरण में आएगा, ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में नहीं आएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह किसका कथन है कि भारत में परिवर्तन की दिशा परंपरा उन्मुखीकरण में आधुनिकीकरण की ओर रैखिक विकासात्मक रूप में निरूपित करती है? ऑप्शंस में है M N Srinivas, S C Dubey, Milton Singer, Yogendra Singh. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? योगेंद्र सिंह, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टिकोणों के बीच मूलभूत अंतर निम्न में से दृष्टिगोचर होता है। शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टि दृष्टिकोणों के बीच में जो अंतर है वो किसमें देखने को मिलेगा? यहाँ पर समिष्ट से समिष्ट से विशिष्ट सैद्धांतिक दृष्टिकोण तथा निशब्द स्थानांतरण है। विशिष्ट से समिष्ट के दृष्टिकोण तक उन्मूलक स्थानांतरण की बात हो रही है। मध्यम विन्यास के सिद्धांतों का विकास या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक, तो यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? व्यष्टि से समिष्ट दृष्टिकोण तक उन्मूलक स्थानांतरण, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, सामाजिक प्रणाली को अक्षुण्ण रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कार्य आवश्यक है? नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर का चयन करें। सामाजिक प्रणाली को अक्षुण्ण रखने के लिए, बनाए रखने के लिए कौन सा कार्य यहाँ पर ज़रूरी है? अनुकूलन दिया गया है, सामाजिक विकास है, एकीकरण है, लक्ष्य प्राप्ति है, प्रचलता है एंड समाजीकरण दिया गया है। तो यहाँ पर क्या होगा? अनुकूलन होगा, सामाजिक विकास और लक्ष्य प्राप्ति, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, सामाजिक गतिशीलता को क्षैतिज और उद्रक गतिशीलता के रूप में किसने वर्गीकृत किया है? मिलर ने, लिपसेट ने, बेंडिक्स ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्या होगा, जो सामाजिक गतिशीलता है उसको क्षैतिज और उद्रक गतिशीलता के रूप में किसने क्लासिफाई किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी है, यानी कि इनमें से कोई नहीं। सामाजिक गतिशीलता को क्षैतिज और उद्रक गतिशीलता के रूप में किसने क्लासिफाई किया है, किसने बात की है? सोरोकिन ने की है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, एक गतिशील समाज का सर्वाधिक विशिष्ट लक्षण क्या है इसमें से? वाहनों का आधिक्य, बहुउद्देशीय भवनों की उपस्थिति, परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। यहाँ पर परिस्थिति को एग्जाम में तो परिस्थितियों ही आया था, परिस्थिति भी हो सकता है, ठीक है, वही होना ही चाहिए। परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर होता है सामने, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में जजमानी व्यवस्था व्यक्त करता है वस्तु एवं सेवाओं का आदान प्रदान, अंतःजातिगत संबंध, पवित्रता एवं अपवित्रता की अभिव्यक्ति, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो जजमानीय व्यवस्था है वो इनमें से किसकी बात करता है? क्या देखने को मिलता है? अंतःजातिगत संबंध, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, सामाजिक परिवर्तन में जो सीमा सिद्धांत है वो किसने दिया है? सोशल चेंज की अगर बात करें तो आपको वीडियो एक मिल जाएगी, आप अभी तो प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसमें आपको एक फोल्डर मिलेगा सोशल चेंज से रिलेटेड, तो उनमें जो टॉयनबी ने दिया है, मार्क्स का जो है चेंज का, सोशल चेंज का कॉन्सेप्ट जो उन्होंने बात की है, सोरोकिन ने जो बात की है, पेरेटो ने की है, इन सबकी अलग-अलग वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। तो चैनल पर जो भी नए हैं, जिन्होंने नहीं देखा है तो वहाँ से वो देख सकते हैं, ठीक है। तो उस पर आपको डिटेलिंग में पता चल जाएगा। तो यहाँ पर परिवर्तन का सीमा सिद्धांत पूछा गया है, किसने दिया है। ऑप्शंस देखिए, सोरोकिन है, ऑगबर्न है, मार्क्स है एंड मैक्स वेबर है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? सोरोकिन है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन समाजीकरण की एजेंसी नहीं है? ऑप्शंस में है परिवार, स्कूल, सम समूह एंड मीडिया। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? सम मीडिया होगा, ठीक है, समाजीकरण की एजेंसी नहीं है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सामाजिक स्तरीकरण सिद्धांत में कार्यात्मक सिद्धांत के रूप में जाना जाता है। Parsons, Davis Moore, Max Weber and इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? डेविस मूर होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कुछ पश्चिमी देशों में अप्रवासियों के सांस्कृतिक अधिकारों को मान्यता देना निम्नलिखित में से किसका अच्छा उदाहरण है? आत्मसातकरण का, पृथक्करण का, एकीकरण का या फिर पर संस्कृति ग्रहण का। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? एकीकरण का, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक समाज का प्रयोग समाजों का वर्गीकरण में किसने किया? यानी कि जो समाज की अभी कल की वीडियो में बताया गया था, सोसाइटी की जो टाइप्स की बात हो रही थी, तो उसमें दो तरह के समाजों की बात की गई थी, स्पेंसर ने जो बात आई थी, तो उसमें से क्वेश्चन में पूछा गया है कि औद्योगिक समाज का जो प्रयोग है वो समाजों का वर्गीकरण करने के लिए किसने किया? ऑप्शन में है कोटा दिया गया था, दुर्खीम था, मैक्स वेबर थे एंड स्पेंसर थे। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? स्पेंसर। एक तो उन्होंने सैनिक समाज की बात की थी और दूसरा औद्योगिक समाज की बात की थी। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम गरीबी उन्मूलन, कल्याण और निष्पक्षता पर तैयार कार्यक्रमों को सम्मिलित करता है? ऑप्शंस में है विकास में महिलाएँ, महिलाएँ और विकास, लिंग और विकास, महिलाएँ पर्यावरण और विकास। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? विकास में महिलाएँ, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है class and class conflict in industrial society जो बुक है वो पूछी गई है किसने लिखी, किसकी है बुक। ऑप्शंस में है Karl Marx, Ralph Dahrendorf, Max Weber, T B Bottomore. तो आप सभी को पता है class and class class and class conflict in industrial society Dahrendorf की है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अर्बनाइजेशन एंड फैमिली चेंज, ये बुक है उसके बारे में पूछा गया है कि किसने लिखी है। तो बुक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको प्लेलिस्ट में एक फोल्डर्स मिलेगा, फोल्डर मिलेगा जिसमें बुक से रिलेटेड आपको वीडियोस मिलेंगी, तो जो उसमें बुक्स बताई गई हैं उन्हें ज़रूर याद कर लीजिएगा। अर्बनाइजेशन एंड फैमिली चेंज, तो ये बुक किसकी है? ऑप्शंस में है Irawati Karve, M S Gorhe, Leela Dubey, I P Desai. तो यहाँ पर किसकी है? एम एस गोरे की। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से प्राथमिक रूप से क्या करने की चेष्टा से संबंधित है? समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण प्राथमिक रूप से क्या करने की चेष्टा से संबंधित है? ऑप्शन देखिए, सामाजिक व्यवस्था को बदलने की, सामाजिक व्यवस्था को समझने की, सामाजिक व्यवस्था को सुधारने की या फिर सामाजिक व्यवस्था को समायोजित होने की। तो यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? सामाजिक व्यवस्था को समझने की। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी औद्योगिक समाज की विशेषता नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पर क्या नहीं होगा? यांत्रिक संहति, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों में, निम्नलिखित कथनों के उपयुक्त संयोजन का चयन कीजिए जो कि घटना शास्त्र को स्पष्ट करता है। अब ऑप्शंस देखिए, पहला जो कह रहा है कि जो घटना शास्त्र है वह रोजमर्रा के सामाजिक जीवन से संबंधित है, सही है। घटना शास्त्र साझे समान ज्ञान को केंद्रित करता है। तीसरा कह रहा है घटना शास्त्र मानव व्यवहार की कारणात्मक व्याख्या है, उसी प्रकार संबंधित है जिस तरीके से अन्य परिप्रेक्ष्यों से है ये संबंधित। चौथा है घटना शास्त्र सामाजिक जीवन के संरचनात्मक नियमों की खोज का प्रयास करता है। तो पहला तो है ही इसमें, सेकंड भी है कि घटना शास्त्र साझे समान ज्ञान को केंद्रित करता है। यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है किसने समाज का सावयवी दृष्टिकोण रखा है? समाज का सावयवी दृष्टिकोण के बारे में बात हो रही है। स्पेंसर हैं, डब्ल्यू आई थॉमस हैं, पेरेटो हैं, मैक्स वेबर हैं। ऑप्शंस पे, ठीक है, स्पेंसर हो जाएगा। समाज का सावयवी दृष्टिकोण से अध्ययन किसने किया था? स्पेंसर ने, ऑप्शन ए है। ठीक है, नेक्स्ट है कृषक सामाजिक संरचना की जो विशेषताएं हैं वो बतानी है, इनमें से कौन सी हैं? ऑप्शंस में है भूस्वामी तथा भूमिहीन मजदूर, भूस्वामी तथा व्यापारी, किसान तथा ग्रामीण साहूकार, किसान तथा फसल साझेदार। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है?
भूस्वामी तथा भूमिहीन मजदूर, किसान तथा ग्रामीण साहूकार, किसान और फसल साझेदार। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, नशा मुक्ति केंद्र निम्नलिखित में से कौन सी सुविधाएं प्रदान करते हैं? ऑप्शंस में है परामर्श, मेडिकल सहायता, यौगिक आसन, उपयुक्त सभी। तो क्या होगा? ये सभी हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा भारत में सांस्कृतिक विविधता का सूचक नहीं है? प्रजाति, जाति, वर्ग या फिर धर्म। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? वर्ग होगा। भारत में सांस्कृतिक विविधता का सूचक नहीं है तो वर्ग होगा। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन लिंग असमानता से संबंधित है? ऑप्शन देखिए, आर्थिक सशक्तिकरण, समतावादी संबंध, महिलाओं की स्वतंत्रता और स्वाधीनता, शक्ति तथा अन्य संसाधनों तक समान पहुंच। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? शक्ति तथा अन्य संसाधनों तक समान पहुंच, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इस सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य को क्या कहेंगे जो इस बात पर जोर देता है कि समाज कुछ ज्ञात अवस्थाओं से होकर गुजरता है, एकाधिक बार या फिर बार-बार गुजरता है। ऑप्शंस में देखिए, पुनरावर्ती उद्विकास, समरेखीय उद्विकास, चक्रीय उद्विकास या फिर प्रतिवर्ती उद्विकासी सिद्धांत। तो जो इस बात पर जोर देता है कि समाज कुछ ज्ञात अवस्थाओं से होकर गुजरता है, एकाधिकार एकाधिक बार, हम्म, एक से अधिक बार या फिर बार बार। तो यहाँ पर क्या होगा? चक्रीय उद्विकास होगा। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, मानव विकास के प्रमुख पहलू हैं। ऑप्शंस में जीवन प्रत्याशा है, साक्षरता है, रहन सहन है, प्रौद्योगिकी उन्नति है, प्राकृतिक संसाधनों की खोज है। तो इसमें से बताने हैं कौन कौन इसमें आ जाएगा ह्यूमन डेवलपमेंट में। तो यहाँ पर क्या होगा? जीवन प्रत्याशा, साक्षरता और रहन सहन आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर थर्टी सेवन का क्या होगा? ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, आधुनिकीकरण के संबंध में निम्नलिखित व्याख्याओं पर विचार करना है। अब देखिए दो हैं। ऑप्शन ए कह रहा है कि कृषि के क्षेत्र में आधुनिकीकरण निर्वाह खेती से व्यावसायिक उत्पादन की ओर रूपांतरण है। उद्योग के क्षेत्र में आधुनिकीकरण मानव एवं पशु शक्ति के उपयोग से शक्ति चालित मशीनों की ओर रूपांतरण है। तो यहाँ पर आधुनिकीकरण के बारे में बताना है। ठीक है, तो क्या है यहाँ पर राइट आंसर? कृषि के क्षेत्र में आधुनिकीकरण निर्वाह खेती से व्यावसायिक उत्पादन की ओर बढ़ रहा है, रूपांतरण हो रहा है उसका। और उद्योग के क्षेत्र में आधुनिकीकरण मानव और पशु शक्ति के उपयोग से शक्ति चालित मशीनों की ओर रूपांतरण, इन दोनों ही होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, कौन सी संस्था कृषक समाज व्यवस्था से संबंधित नहीं है? जाति, संयुक्त परिवार, द्वितीयक उद्योग या फिर कुटीर उद्योग। तो कौन नहीं है? द्वितीयक उद्योग, ऑप्शन सी यहाँ पर होगा राइट। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना का जो उद्देश्य था, मुख्य उद्देश्य वो गरीबी हटाओ था? चौथी पंचवर्षीय योजना, पांचवी, छठी या फिर सातवीं पंचवर्षीय योजना। तो यहाँ पर पांचवी पंचवर्षीय योजना होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कुछ यात्री रेलवे स्टेशन पर ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं, इन यात्रियों को कहा जाएगा एक संस्था, एक समुदाय, एक समिति या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या है? उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या कहा जाएगा ये आप बताइएगा कमेंट करके, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, किस वर्ष छठी पंचवर्षीय योजना प्रारंभ हुई थी? ऑप्शंस में 1980 है, 1979 है, 1978 है एंड 199 है, ठीक है, 1909। तो यहाँ पर जो छठी पंचवर्षीय योजना है वो पूछी गई है कि कब स्टार्ट हुई थी, तो 1980, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, ल्यू ज्यूमो ने जाति को निम्नलिखित में से किस आधार पर संप्रत्ययीकृत किया? सामाजिक विभेदीकरण, वर्ग एवं असमान शक्ति संबंध, पवित्र एवं अपवित्र का द्वंद्वात्मक विरोध, कार्यपरक एकता विभेदीकरण। तो यहाँ पर क्या होगा? पवित्र एवं अपवित्र का द्वंद्वात्मक विरोध, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सामाजिक परिवर्तन संबंधी किस सिद्धांतकार का विचार दबाव सिद्धांत पर आधारित है? रॉल्फ डेहरेंडॉर्फ, कोजा, टॉयनबी, स्पेंगलर। तो यहाँ पर जो सामाजिक परिवर्तन संबंधी जो सिद्धांतकार है उसका जो विचार है, प्रेशर जो थ्योरी है उस पर आधारित है। आप बताना है किससे रिलेटेड है ये? डेहरेंडॉर्फ से, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा विकास के गांधीवादी पक्ष का भाग नहीं है? सामाजिक न्यायिकता, अहिंसा, सहकारी संघर्ष या फिर संरचनात्मक कार्य। तो क्या होगा यहाँ पर? सहकारी संघर्ष, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामुदायिक पुलिस व्यवस्था का लक्ष्य निम्नलिखित के माध्यम से अपराध को रोकना तथा नियंत्रित करना होता है। जनता, पुलिस, पुलिस तथा जनता या फिर सेना। तो यहाँ पर पुलिस और जनता दोनों ही होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, स्थायी जनसंख्या संरचना के लिए निम्नलिखित में से एक प्रक्रिया का चयन करना है। स्थिर जन्म दर और मृत्यु दर, बढ़ती हुई जन्म दर और मृत्यु दर, घटती हुई जन्म दर और बढ़ती हुई मृत्यु दर या फिर स्थिर जन्म दर और घटती हुई मृत्यु दर। तो स्थायी जनसंख्या संरचना के लिए बताओ इसमें से क्या सही है, क्या होगा?
स्थिर जन्म दर और मृत्यु दर, ठीक है, स्थायी जनसंख्या पूछा गया ना, तो स्थिर जन्म दर भी और स्थिर मृत्यु दर भी, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित का वर्धमान जटिलता के अनुसार सही अनुक्रम बताएं। समाज की बात हो रही है, आखेट, एकत्रीकरण, कृषक, चारागाही, औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज। फिर है एकत्रीकरण, चारागाही, आखेट, औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज। सी है आखेट, चारागाही, कृषक, औद्योगिक समाज। एंड लास्ट है कृषक, एकत्रीकरण, आखेट, बागबानी, औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज। तो यहाँ पर आखेट, चारागाही, कृषक, औद्योगिक समाज, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, संपूर्णानंद आश्रम निम्नलिखित में से किससे जुड़ा हुआ है? बोस्टल स्कूल है, ओपन जेल है, बंद जेल है, प्रतिप्रेक्षण गृह है। तो ओपन, ओपन जेल हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, एक नगर, एक कस्बा और एक गांव, ये सभी उदाहरण हैं। ऑप्शंस में है सामाजिक समूह, समिति, समुदाय या फिर भौगोलिक क्षेत्र। तो क्या आएगा? कम्युनिटी, समुदाय हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो 50 क्वेश्चंस इस वीडियो में देखे हैं, नेक्स्ट जो कल वीडियो आएगी तो बाकी के क्वेश्चंस उसमें हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।